उत्तरप्रदेश के उन्नाओं में तैनात इंस्पेक्टर के विधान सबाचुनाओं से जुड़े अब तक कई वीडियो शोशल मीडिया पर वाइरल हो चुके हैं कुछ दिन पहले इंस्पेक्टर का कानपुर हिंसा को लेकर भी एक वीडियो सामने आया था अब शुकरवार को जुम्मे की नमाज के बाद हुई हिंसा पर इंस्पेक्टर का एक और नया वीडियो वाइरल हो गया है इसमें वे कविता पढ़ते दिख रहे हैं कि सोशल साइट पर अगर नफरत फैलाओगे तो दर दर ठोकर खाओगे जेल भी जाओगे कविता पाठ करने वाले इस्पेक्टर धर्म राजुपाध्याए ने कानपूर के उपद्रवियों को अपनी कविता से आईना दिखाया है प्रदेश की कानून विवस्था को कविता के जर्ये तीन दिन पहले उन्होंने यू बखान किया कि पकड़ पकड़ कर हवालात में ठेले जाएंगे दंगा करने वाले बलभर रेले जाएंगे इसके बाद लिखा शेर है या शेर है बिल्ली नहीं है उत्तर प्रदेश है ये दिल्ली नहीं है अब इस्पेक्टर ने बीते शुकरवार को प्रयागराज समेत अन्य जन्पदों में हुई हिल्सा के बाद एक नया वीडियो जारी किया इस वीडियो में कहा कि शोशल साइट पर आकर नफरत फैलाओगे तो दर-दर ठोकर खाओगे जेल भी जाओगे अब ये वीडियो शोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है इंस्पेक्टर धर्मराज उपाध्याई स्रावस्ती जिले के सुनवा के गाव चंदरखा के रहने वाले हैं इस समयवा उन्नाव में अपराज शाखा में तैनाथ हैं क्राइम ब्रांच में तैनात इंस्पेक्टर धर्मराज उपाध्याए बीते दिसंबर महिने 2021 को सीतापूर से ट्रांसफर होकर उन्नाव आये थे। धर्मराज उपाध्याए के कई वीडियो यूट्यूब पर हैं। उन्होंने चुनाओ के दावराण निहराठोर को भी यूपी में काबा का जवाब दिया था। चलिए देखते हैं इंस्पेक्टर धर्मराज उपाध्याए का ये नया वाइरल वीडियो। सोसल साइट पर आकर नफरत फैलाओगे तो दरदर ठोकर खाओगे पकड़ कर जेल भी जाओगे। अमन चैन के दुसमन सुनलो छोड़ बुराई नेकी चुनलो सांत देश को नफरत का जो गीत सुनाओगे तो दरदर ठोकर खाओगे पकड़ कर जेल भी जाओगे। तो दरदर ठोकर खाओगे पकड़ कर जेल भी जाओगे। मानोता का ज्यान नहीं है पस वह वो इनसान नहीं है और नेक देश को तुम कुछ अक्र से। यदि सुलगाओगे तो दरदर ठोकर खाओगे पकड़ कर जेल भी जाओगे। कहा निसाना कहा नजर है पुलिस को इसकी खूब खबर है। और चदम रूप धर करके भी यदि आग लगाओगे तो दरदर ठोकर खाओगे पकड़ कर जेल भी जाओगे। जय हिंद जय भारत दोस्तों जो भी सोचल साइट पर नफरती कमेंट्स करते हैं नफरती पोस्ट डालते हैं उनकी सूचना ततकाल पुलिस को दीजिए और पुलिस खुद सतरक दिल्ष्ट रखे हुए है। कोई भी गुनागार बक्सा नहीं जाएगा। जय हिंद जय भारत।